समय की तिजोरी है सबके पास, समय की तिजोरी है सबके पास, हर श्वास रखी है इसमें खास। हरि नाम में निवेश किया तो धन संपत्ति बढ़ाओगे, हरि नाम में निवेश किया तो धन संपत्ति बढ़ाओगे, और बिन सोचे खर्च किया तो सब कुछ गवाओगे। जय शनिदेव, जय श्री कृष्ण। मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत कर रही हूँ आपका मार्च राशिफल में। march ka mahina आपके लिए कैसा जाएगा, क्या-क्या आपके लिए लेकर के आया है, कौन-कौन से त्योहार पड़ रहे हैं, कौन से ग्रह बदल रहे हैं और आपकी किस्मत को प्रभावित कर रहे हैं, सभी कुछ जानेंगे। So let's get started. ये जो राशिफल है आपकी चंद्र राशि पर आधारित है, यानी जन्म कुंडली में आपकी जो भी सटीक राशि है उसी के हिसाब से आप इस राशिफल को देखें, आपके साथ ही पूरा मेल खाएगा। और अगर आपको नाम राशि पता है, अपनी असली राशि नहीं पता है, तो उसके द्वारा भी देख सकते हैं। साथ में मुझे जो भी इंट्यूशन होता है, जो भी आभास प्राप्त होता है, उसके द्वारा भी मैं ये राशिफल आपको बताती हूँ। हो सकता है पूरा का पूरा राशिफल आपके साथ मेल खा जाए, हो सकता है कुछ ऐसे मैसेजेस हों जो आपके किसी और साथी के लिए हो। तो जितना भी मिले उसे रखें, बाकी को जाने दें, क्योंकि ये एक कॉमन प्रिडिक्शन है। कोई खास सलाह प्राप्त करना चाहते, कोई एडवाइस प्राप्त करना चाहते, पर्सनली अपनी जन्म कुंडली दिखाना चाहते हैं, तो बिल्कुल निःशुल्क हमारे सिद्ध दरबार में आए और शनिदेव की कृपा अपने साथ ले जाएं। चलिए अब जानते हैं कौन से कौन से त्योहार इस महीने में आने वाले हैं। ये महीना जो है मार्च का बहुत ही विशेष होने वाला है, क्योंकि इसमें शिवरात्रि भी है और होली भी है। तो चलिए फेस्टिवल्स जानते हैं। 6 मार्च को विजय एकादशी मनाई जाएगी, 8 मार्च को महाशिवरात्रि है, 12 मार्च से फुलेरा दौज यानी होली का उत्सव प्रारंभ हो जाएगा। 20 मार्च को अमलाकी एकादशी है, 24 मार्च को होलिका का दहन है और 25 मार्च को रंग वाली होली है, यानी कि होली का उत्सव उस दिन मनाया जाएगा। चलिए अब आपको ग्रह गोचर बता देते हैं कि कौन सा ग्रह आसमान में किस प्रकार से परिवर्तन करेगा और आने वाले समय में आपको किस प्रकार से प्रभावित करेगा। सूर्य जो है वो 14 मार्च से मीन राशि में प्रवेश करेंगे। चंद्रमा महीने के शुरुआत में अपनी नीच राशि यानी कि वृश्चिक राशि में रहेंगे और अंत में धनु राशि में गोचर करेंगे। मंगल जो है 15 मार्च को कुंभ राशि में प्रवेश कर रहे हैं। बुध जो है वो 7 मार्च को मीन राशि में रहेंगे। बृहस्पति मेष राशि में ही बने रहेंगे। शुक्र भी इस महीने परिवर्तन करेंगे और 7 मार्च को कुंभ राशि में पहुंच जाएंगे। शनि ऑलरेडी कुंभ राशि में है, उसी में बने रहेंगे। राहु मीन राशि में और केतु कन्या राशि में गोचर करते रहेंगे। वृश्चिक राशि वालों, चलिए जानते हैं कि महीना मार्च का आपके लिए क्या लेकर के आएगा। जैसे ही मैं आपकी एनर्जी में टैप इन कर रही हूँ तो मुझे बहुत ज़्यादा ना जल्दबाजी दिखाई दे रही है, आपको किसी काम को जल्दी जल्दी खत्म करने की इच्छा हो रही है और बहुत ज़्यादा जल्दबाजी आप महसूस कर रहे हैं। और जल्दबाजी में क्या होता है ना, काम जो है वो बिगड़ जाता है, काम जो है वो बढ़ जाता है। आप तो उसे जल्दी ख़त्म करना चाहते हो और वो उल्टा बढ़ जाएगा, तो वहाँ आपको थोड़ा सा केयर करने की ज़रूरत है। सबसे पहले मेजर एनर्जी तो ऐसी आ रही है। दूसरी एनर्जी आ रही है, कहीं ना कहीं आपको अपने रिलेशनशिप को लेकर के ना बहुत डर सताता रहेगा। इस समय में आपको काफ़ी ऐसी फीलिंग आएगी जैसे जो हमारा रिश्ता है वो कहीं टूट ना जाए, या सामने वाला जो हमारा पार्टनर है वो किसी और के पास ना चला जाए, या कोई थर्ड पार्टी हमारे बीच में तो नहीं आ गया है। इस प्रकार के भय आपको इस मार्च के महीने में सताते रहेंगे। थोड़ी सी जेलसी भी हो सकती है, थोड़ा सा आप उस विषय में भी परेशान हो सकते हैं कि सामने वाला पार्टनर उससे क्यों बात कर रहा है, इतने समय क्यों बात कर रहा है, तो वो सारी चीज़ें थोड़ा भय की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। लेकिन आप चिंता मत करिए, आपके पार्टनर आप ही के हैं, कहीं नहीं जाएंगे, ऐसी कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। और अगर रीयूनियन के लिए ट्राई कर रहे हैं, ब्रेकअप हो गया है, ब्लॉक हो गया है, नो कॉन्टैक्ट है, तो ऐसी स्थिति में भी आपको लाभ प्राप्ति होगी। मार्च का महीना आप अपने पार्टनर को कांटेक्ट करेंगे और वहां से थोड़ा-थोड़ा रिस्पॉन्स जो है वो आपको मिलना शुरू होगा, या किसी के थ्रू आपको कम्युनिकेट करने का मौका भी इस समय में मिल सकता है। कुछ लोग अपने घर में कोई नया शीशा लाते हुए दिखाई दे रहे हैं, बहुत स्पेसिफिक ये किसी के लिए मैसेज है। कर्टन और शीशे बदलते हुए या लाते हुए आप दिखाई दे रहे हैं। इस समय में जो है थोड़ा सा जोड़ों में आपके दर्द हो सकता है, थोड़ा सा आपको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम सता सकती है और जोड़ों में दर्द रह सकता है, उस चीज़ से आपको थोड़ा ख्याल रखना है। आपको आपकी मदर की साइड से, आपके नाना नानी से या फिर आपकी मदर के मामा मामी से, वहाँ से कुछ स्पेशल गिफ्ट मिल सकता है। और कुछ लोगों के लिए तो ड्रेस दिखाई दे रही है कि आपको कोई ड्रेस जो है गिफ्ट में मिल सकती है, या कोई खाने पीने का आइटम जो है वो गिफ्ट में प्राप्त हो सकता है। हमारे सिद्ध शनि दरबार में बहुत सारे चमत्कार होते हैं। शनिदेव बहुत सारे लोगों के जीवन में परिवर्तन कर रहे हैं। चलिए एक ऐसे ही भक्त से आपको मिलाते हैं। बहुत रोती हुई आई थी और आज देखो इनके चेहरे की मुस्कान का ना कोई और है ना कोई छोर।
मेरा नाम जमुना देवी है। मैं जमुना पार लक्ष्मी नगर से आई हूँ और जब से मैं यहाँ पे आई हूँ, मैं अपने बेटे को लेके बहुत परेशान थी। मेरा बेटा कुछ गलत हरकतों में, बहुत गंदी वालियों में चला गया था, जिसको लेके मैं बहुत दुखी थी, रोती रहती थी, कुछ भी नहीं कह पाती थी। लेकिन आज मेरा बेटा बहुत मेरा कहना मानता है और उन सब चीज़ों से बाहर आ आ गया है। यहाँ आके मुझे बहुत फ़ायदा हुआ है। गुरु माता ने मुझे ये अंगूठी दी थी, इससे भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा है, पहन के काफ़ी फ़ायदा हुआ है।
आपके जॉब की बात करें तो जॉब में आप इस समय में अपने मस्त रहेंगे, आपको किसी से कोई लेना देना नहीं है, आप अपना काम करेंगे, जल्दी से निपटाएंगे, घर आ जाएंगे। तो ऐसा जॉब में तो कोई दिक्कत नहीं दिखाई दे रहा है। हाँ, जिन लोगों का बिजनेस है, बिजनेस में थोड़ा सा आपको दिक्कत दिक्कत है नहीं, लेकिन आपको लग सकती है कि अभी कोई नया काम शुरू कर रहे हैं या कुछ नया एक्सपैंड करने की कोशिश कर रहे हैं या आपका एग्जिस्टिंग काम है वो नहीं चल रहा है, तो उसको लेके चिंता जो है वो आपको ज़्यादा सता सकती है। और आपके बच्चों को लेकर के भी आपको चिंता सता सकती है। अगर आपके बच्चे आपके घर में हैं तो उनको लेकर के भी चिंता आपको सता सकती है। कुछ लोगों के लिए स्पेसिफिक मैसेज है, दूध जो है आपके घर में बार बार खराब हो सकता है, तो आप थोड़ा उस चीज़ के ऊपर ध्यान दीजिएगा। इस समय पे फेस पे आपके काफ़ी सारे दाने या पिंपल्स जो है वो बढ़ सकते हैं। अगर आपका किसी पर क्रश है और आप उनको प्रपोज करना चाहते हैं, उनकी तरफ जाना चाहते हैं, बढ़ना चाहते हैं, तो आपको खुद ही उसके लिए प्रयास करना होगा, यानी कि अब आपको मार्च में मूवमेंट करनी होगी, अपने मन की बात उनको बतानी होगी, कम्युनिकेट करना होगा। मैं ये तो नहीं कहती कि हंड्रेड परसेंट येस हो जाएगी, लेकिन हाँ, बातचीत आपकी शुरू हो जाएगी। तो बहुत ज़्यादा जल्दबाजी इसमें भी ना करें। आप किसी को पसंद करते हैं तो उसको अपनी फीलिंग्स बताएं, पहले उससे दोस्ती करें, उसको अपना दोस्त बनाएं और फिर समय अनुसार ही अपनी फीलिंग्स को कम्प्लीटली व्यक्त करें। लेकिन आपको इनिशिएट मतलब स्टार्ट तो लेना पड़ेगा, इनिशिएट तो करना पड़ेगा इस कॉन्वर्सेशन को। सामने की तरफ से अभी कोई रिस्पॉन्स आता मुझे या उनकी तरफ से पहल होती नहीं दिखाई दे रही है। इस समय में आपके पास्ट की कुछ चीज़ें आपके सामने आ सकती हैं, वो आपको डिस्टर्ब कर सकती हैं, परेशान कर सकती हैं, वहाँ थोड़ा ख्याल रखेंगे। अब अगर इनकम की बात करें तो इनकम आपकी स्टेबल रहेगी और अगर आपका एक कोई बिजनेस है तो डबल बिजनेस कर सकते हैं, यानी कि एक और किसी तरीके का बिजनेस आपका स्टार्ट हो सकता है, कोई और काम हो सकता है या कोई साइड इनकम आप कर सकते हैं या कोई इन्वेस्टमेंट की तरफ जा सकते हैं, जहां दो जगह से आपको इनकम आती हुई मुझे दिखाई दे रही है। अगर किसी भी प्रकार की से आप फूड इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं, एमएलएम मार्केटिंग करना चाहते हैं, किसी भी ऐसे प्रोडक्ट की जो कि आयुर्वेदिक है, खाने का है, फूड से संबंधित है, कोई ऑर्गेनिक चीज़ है, वहाँ आपको लाभ की प्राप्ति हो सकती है। तो ये था आपके इस महीने का हाल। मुलाकात करते हैं आपसे अगली वीडियो में। मार्च का महीना आपके लिए बहुत शुभ जाए, आपके लिए बहुत सारी खुशखबरियां लेकर के आए, यही मेरी कामना है, यही आशीर्वाद है। आप सभी को आशीर्वाद देते हैं। जय शनिदेव, जय श्री कृष्ण।